तो हाँ हाँ so today we will see about textile finishing. तो टेक्सटाइल फिनिशिंग में बेसिकली गेट के हिसाब से या अदर कोई भी एग्जाम आप लोगे तो उसमें क्या चीज़ें बेसिकली पूछी जाती हैं, तो उसके हिसाब से अगर डिस्कशन करते हैं तो if we talk about the finishing, ये एक लास्ट एस्पेक्ट है। लास्ट इन द सेंस कि जो भी आप जितने भी फॉल्ट्स आपके लास्ट इतने पूरे प्रोसेस में हुए हैं उनको फिनिशिंग से आप जितना अच्छा कर सकते हो वही एक फाइनल प्राइस बताता है। तो फिनिशिंग दो तरीके की होती हैं बेसिकली अगर हम टेक्सटाइल में बात करते हैं तो एक मैकेनिकल फिनिश होती है, दूसरी होती है chemical finish. Mechanical finish and chemical finish. अगर हम मैकेनिकल फिनिश की बात करते हैं तो वो फिनिशेज जिसमें आपकी कोई मशीन्स का यूज़ हो रहा होता है उसको आप मैकेनिकल फिनिश के अंडर में लाते हो। सेकंड, अगर हम केमिकल फिनिश की बात करते हैं तो जहाँ पे आप केमिकल्स को यूज़ कर रहे हो, मैकेनिकल फिनिश जैसे मान लो आप बात करो शेयरिंग हो गया, कॉम्पैक्टिंग हो गया, पॉलिशिंग, कैलेंडरिंग, रेजिंग, नैपिंग या सैनफो। इसका जैसे आप कैलेंडरिंग करते हो, फॉर एग्जांपल कैलेंडरिंग कर रहे हो तो कैलेंडरिंग में क्या होता है, कैलेंडर रोलर्स लगे होते हैं, उनके बीच से इसको प्रेस करते हैं हम लोग, फैब्रिक को इसमें प्रेस कर रहे होते हैं, तो ये कैलेंडर रोलर से पास होता है। तो this is a type of a machine. तो अगर हम इस तरह से बात करते हैं तो these are termed as mechanical finishes. अच्छा, जो ऑब्जेक्टिव ऑफ टेक्सटाइल फिनिशिंग की बात करते हैं तो इसका फ़ायदा क्या होता है? पहला फ़ायदा तो ये है इट इम्प्रूव्स द अपीयरेंस. दूसरा आपका फील बढ़ता है। अपीयरेंस कैसे? जैसे आप कैलेंडर्ड कैलेंडर्ड आपका कोई भी फैब्रिक है तो उसका आपका अपीयरेंस ज़्यादा होगा। कैलेंडरिंग हो गया, शेयरिंग हो गया, ऑप्टिकल वाइटनिंग जो करते हैं। दूसरा आपका फील बढ़ता है, इम्प्रूव फील, फील फील मतलब आपको जो टच है वो कितना अच्छा से इम्प्रूव होता है वो आपका फिनिशिंग में बताया जाता है। जैसे आप सॉफ्टनिंग और स्टिफनिंग, सॉफ्टनिंग ये क्या होता है, सॉफ्टनर्स हम यूज़ करते हैं। तो व्हाट आर सॉफ्टनर्स? सॉफ्टनर्स को यूज़ करते हैं ताकि हमारा फील बेटर हो जाए। स्टिफनिंग एजेंट्स भी यूज़ करते हैं, स्टिफनर्स, तो ये फील को इम्प्रूव करते हैं। दूसरा आपका weight of the cloth, cloth भी इंक्रीज करते हैं, जो हम लोग बैक फिलिंग करते हैं with starch, T N T N C L two silk के लिए हम लोग करते हैं। दूसरा आपका जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है to make the fabric dimensionally stable और हीट सेटिंग, जो हम लोग करते हैं वूल के केस में। वूल में क्या करते हैं, क्रैबिंग और पॉटिंग ऑफ वूल करते हैं। क्रैबिंग ऑफ वूल होता है तो इससे अ, क्या होता है कि अ, आपको वूल की वूल की फिनिश होती है। This is a type of finishing of wool. और last we talk about heat setting. Heat setting किसमें करते हैं, सिंथेटिक फाइबर्स में करते हैं। इसका बेसिकली यूज क्या होता है, हीट सेटिंग से आपका फैब्रिक डायमेंशनली स्टेबल हो जाता है। डायमेंशनली स्टेबल का मतलब क्या होता है, डायमेंशनली स्टेबल मतलब हो गया आपका वार्प और वेफ्ट।
एक लोकेशन में बिल्कुल अ, तरह से स्टेबल, मतलब इन द सेंस कि अ, फिर जो भी आपका प्रिंटेड है, प्रिंटिंग के बाद आप फाइनली फिनिशिंग कर रहे हो, तो फिर फैब्रिक में वॉशिंग के बाद या इस तरह से वो निकलेगा नहीं, हीट सेटिंग में बिल्कुल पूरा स्टेबलाइज हो जाता है। अच्छा, मैकेनिकल फिनिश तो बात समझ में आई। Mechanical finish basically dry finish होती है, इनको यूज़ करते हैं, मैकेनिकल को हम ड्राई फिनिश कहते हैं। अच्छा, कॉटन, कॉटन में अगर हम बात करते हैं, ये क्वेश्चन आता है कॉटन में। If we talk about cotton, तो कॉटन इज बेसिकली इसमें हम स्टिफनिंग और रिंकल फॉर्म में होता है ये। तो इसमें हम लोग जो फिनिशिंग यूज़ करते हैं, this is a kind of pure finish हम यूज़ करते हैं कॉटन में। प्योर फिनिश में हम क्या यूज़ करते हैं, calendering, breaking, softening we use in case of cotton. और एक प्योर फिनिश के साथ में असिस्टेड फिनिश होता है। असिस्टेड फिनिश मीन्स जिसमें हम कुछ बाइंडिंग और स्टिफनिंग एजेंट का हम यूज कर रहे होते हैं। स्टिफनिंग एजेंट्स, स्टिफनिंग एजेंट्स का हम यूज कर रहे होते हैं। थर्ड अगर हम बात करते हैं स्टिफेंड फिनिश और सैनफोराइज्ड फिनिश, सैनफो फिनिश। सैनफो क्या होता है? Sanforization is a final process of finishing. Sanfo में क्या करते हैं आप, उसको श्रिंकेज, कंप्रेसिव श्रिंकेज देते हैं ताकि जितना भी फैब्रिक को श्रिंक होना है वो श्रिंक हो जाए। उसके बाद आपका जब आप फाइनल प्रोडक्ट बन के आए तो उसमें और इतना आपका इस तरीके की चीज़ें या इस तरीके की प्रॉब्लम ना आए as far as shrinkage is concerned. तो this is a kind of finishes जो हम लोग कॉटन में दे रहे होते हैं। कॉटन एक नेचुरल फाइबर है, उसमें आप फिनिशिंग अलग टाइप की देते हो और दूसरे फैब्रिक्स में आप अलग टाइप की फिनिशिंग देते हो। अच्छा, अब हम अब हम केमिकल फिनिश की बात करते हैं। Chemical finish, what does chemical finish means? Chemical finish means by the deposition of chemicals. जैसे आप यूज कर रहे हो केमिकल्स जैसे स्टार्च, फैट्स, ऑयल्स, इनका ये ये फैब्रिक में आप यूज करते हो साइजिंग प्रोसेस में, इधर इतने सारे साइजिंग डी साइजिंग करते हैं तो स्टार्चिंग एजेंट्स ये सारे यूज किए जाते हैं। दूसरा, फाइबर के साथ केमिकल रिएक्शन कराते हो। केमिकल रिएक्शन जैसे पार्कमेंटाइजिंग होता है, पार्कमेंटाइजिंग आपने पढ़ा होगा, पार्कमेंटाइजिंग, पार्कमेंटाइजिंग हो गया, परमानेंट सेट ऑफ वूल हो गया, permanent permanent setting of wool. उसके बाद ये कुछ स्पेशल टाइप ऑफ फिनिशेज होती हैं जहां पे आपका केमिकल्स का यूज हो रहा होता है। जैसे अगर हम बात करते हैं वाटर रिपेलेंट फिनिश का, वाटर रिपेलेंट फिनिश में आप क्या देते हो, जैसे आपको वाटर रिपेलेंसी बढ़ानी है तो आप कुछ मेटल सोप्स का यूज करते हो such as aluminium stearate, lead acetate या पैराफिन वैक्स, इनको यूज करते हैं फॉर वाटर रिपेलेंसी। और श्रिंक प्रूफ, श्रिंक प्रूफ का मतलब क्या होता है, anti shrink finish.
तो एक एक करके you should also note down these points that I am telling to you कि इसमें कौन कौन सा किस फिनिशेस में आप क्या क्या यूज करते हो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे अगर हम बात करें anti shrink finish, anti shrink मतलब जो आपका श्रिंकेज होता है उसको रोकता है। कैसे ही रोकता है? आप फॉर्मेल्डिहाइड से रिएक्शन करा देते हो। तो इसमें ये कैसे करता है, इसका क्या मैकेनिज्म होता है? It blocks the hydroxyl group of the cotton cellulose, blocks the hydroxy group of cotton cellulose. तो ये जो आपका टेक्सटाइल फिनिशिंग वाला एस्पेक्ट है, it is more और लेस आपको ये समझने वाला है। इसमें बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है, बट आपको चीज़ें क्या याद रखनी है एज फार एज गेट या अदर एग्जामिनेशन आर कंसर्न्ड, कि आप किसमें कौन से फिनिश में क्या यूज़ करोगे वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, और कौन सा फिनिश किस फाइबर के लिए यूज़ करते हैं वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। पेपर में बहुत क्वेश्चंस आते हैं। एंटी श्रिंक फिनिश में आप क्या यूज करते हो? फॉर्मेल्डिहाइड यूज करते हो। जैसे कॉटन सेल्यूलोज की बात करें, फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है।